जय सेवा जय जोहार साथियों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे में हीरा शाहिनवाती रानी दुर्गावती भारतिय इतिहास की एक प्रसिद योध्धा रानी थी, जिनका नाम वीर्ता, साहस और मात्रभूमी के प्रती निश्था के लिए आज भी लिया जाता है। वे गोंडवाना राज्य की रानी थी और उन्होंने मुगलों के खिलाफ अपने राज्य और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए कई लगाईया लड़ी। घुरसवारी और शस्त्र विद्या की शिक्षा प्राप्त की। उन्हें अपने समय की बहतरीन धनुर्धारी और तलवार बाजों में गिना जाता था। विवाह और राज्या विशेक, रानी दुर्गावती का विवाह गोंडवाना के राजा दलपत शाह से हुआ था, जो गोंडवंश के शासक थे। दलपत शाह एक शक्तिशाली शासक थे, लेकिन उनकी मृत्यू के बाद जब उनका पुत्र वीर नारायन छोटा था, रानी दुर्गावती ने राज्या का शासन संभाला। रानी ने बड़ी कुशलता और द्रिर्ता से गोंडवाना राज्य का शासन किया, जिसमें वर्तमान मध्यप्रदेश का बड़ा हिस्सा शामिल था। उन्होंने अपनी सूजबूज और नीतियों से राज्य को सशक्त और सम्रिध बनाया। मुगलों से संघर्ष, रानी दुर्गावती का सबसे बड़ा संघर्ष मुगल समराट अकबर के साथ हुआ। अकबर ने अपने सेनापती आसफ खान के माध्यम से गोंडवाना राज्य पर आक्रमन किया। रानी दुर्गावती ने मुगलों की विशाल सेना के खिलाफ संघर्ष करने का साहसिक निर्ने लिया। उन्होंने मुगलों की तुलना में अपनी छोटी सेना के बावजूद वीरता से लड़ाई की। 1564 में नरई नाला की लड़ाई में रानी ने मुगलों का सामना किया। उन्होंने अपनी सेना का नित्रित्व करते हुए मुगलों के सामने कड़ा प्रतिरोध किया। हाला कि उनकी सेना मुगलों के मुकाबले कमजोर थी लेकिन उन्होंने हार मानने से इंकार कर दिया। जब रानी दुर्गावती भारतिय एतिहास में आदम्य साहस और वीर्ता की प्रतीक मानी जाती है। उनके बलिदान ने यह सावित किया कि मात्रभूमी की रक्षा के लिए एक सच्चा योध्धा अंतिम समय तक लड़ सकता है, चाहे परिस्तितिया कितनी भी प्रतिकूल क्यों न हो। उनके बलिदान के बाद भी गोंडवाना राज्य में उनके शासनकाल की स्मृती जीवित रही और वह भारतिय नारी शक्ती और साहस की प्रतीक बनी। रानी दुर्गावती का बलिदान भारतिय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक प्रेर्णा स्रोत बना रहा। उनके नाम पर आज भी कई स्मारक, शिक्षन, संस्थान और योजनाय चल रही हैं, जो उनकी महानता और वीरता की गाथा को आने वाली पीडियों तक पहुचाते हैं।